जय श्री राम, राधे कृष्णा, हर हर महादेव, बाबा विश्वनाथ की नगरी से आप सभी लोगों को मेरा सादर प्रणाम। आज हम आप लोगों के लिए अपनी रूटीन शेयर करते हैं कि जब सुबह हम उठते हैं तो मॉर्निंग में हम क्या क्या काम करते हैं, ये आप लोगों को आज हम बताते हैं। सबसे पहले तो हम भगवान का बिस्तर पे ही बैठे बैठे धन्यवाद अदा करते हैं। उसके बाद ब्रश करते हैं, मुँह धोते हैं और कि सीधे किचन में जाते हैं, पानी गर्म करते हैं और पानी पीते हैं। आज हम अकेले हैं तो हमने एक गिलास ही पानी गर्म किया है अपने लिए, और अगर ये सब लोग रहते हैं तो इन लोगों के लिए भी हम गर्म करते हैं। फिर उसके बाद हम अपने कमरे को सही करते हैं। कमरा बिल्कुल रात में बिखर जाता है। ये चादर जो हमने ओढ़ रखी थी, हल्की पतली सी कंबल है, इसको हम सही करते हैं, इसको फोल्ड करते हैं और बिस्तर को हम झाड़ेंगे। बिस्तर पे थोड़े बहुत जैसे खाते पीते हैं, थोड़ी चीज़ें गिर जाती, कभी नमकीन वगैरह गिर जाती है तो उसको झाड़ देते हैं। तकिए के गिलाफ को सही कर देते हैं क्योंकि रात में सोने के बाद ही हल्का टेढ़ा मेढ़ा सा हो जाता है, उसको सही कर देते हैं और पूरी चादर को अच्छी तरह से झाड़ देते हैं, जिससे कहीं भी कुछ भी इसमें कोई भी तिनका वगैरह, चावल खा है, पापड़ है, कुछ भी खाते हैं बिस्तर पे बैठ करके जैसे तो गिरा हो, वो सब बिल्कुल हम झाड़ देते हैं। फिर तकिया को सही से लगा दिया है हमने और मसलन भी रख दिए और जो ये ओढ़ा था, ओढ़ते हैं हम इस कंबल को, इसको भी हम अच्छी तरह से रख देंगे। जिस पूरा बेड देखिए मेरा खाली हो गया, हमको खाली खाली बेड इस तरह से बहुत अच्छा लगता है, एकदम खाली बेड हम कर देते हैं। उसके बाद ये साइड कॉर्नर है, इसको भी हम पोंछ लेते हैं। देखिए सब सामान कैसे बिखरा पड़ा हुआ है। ये आप बगल में जो आप देख रहे हैं फूल का फूल का गुलदस्ता, ये गुलदस्ते पे हमने मखा जो वो पॉपकॉर्न वगैरह होते हैं वो हमने एक पिक्चर हॉल में खाए थे तो उसको हम ले आए थे। उसमें हमने सुतली लगा करके इसको फेविकोल से चिपका के बनाया है। और ये देखिए <laughs> पीठ खुजाने वाला रखा हुआ है, नेल पेंट रखा हुआ है। अब हम टीवी को पोंछ लेते हैं। टीवी में हल्की फुल्की डस्ट लग जाती है। ये रोज़ रूटीन से हम ये करते हैं। स्विच वगैरह को पोंछ लेते हैं, जैसे कि बंद करो तो दाग पड़ जाते हैं इधर उधर हाथ के, तो गंदा लगता है देखने में। फिर हम अपना ड्रेसिंग टेबल भी पोंछ लेते हैं। रोज़ का रोज़ हम पोंछते हैं तो शीशा मेरा चमकता रहता है। अब हम अपने हॉल में आ गए हैं तो अपने सोफ़े को अच्छी तरह से झाड़ रहे हैं और किनारे किनारे इसको पोंछ भी देते हैं, डस्ट वगैरह जो चिपकी हो ठीक, सब कुछ एकदम साफ़ हो जाए, ठीक हो जाए मेरा हॉल। और उसके बाद जो ये साइड कॉर्न रखते हैं, साइड टेबल, फिर इसको भी अच्छी तरह से पोंछ लेते हैं। और बेटी के रूम को हम ये बेटी का रूम अब इसको सही करते हैं, इसमें जो कहीं भी दाग धब्बे इसको भी पोंछते। वैसे ये कमरा साफ़ रहता है क्योंकि वो इस समय रहती नहीं है, बाहर रहती है। देखिए चेयर अभी तक इस पर पॉलीथीन चढ़ी हुई, दो साल हो गए इस चेयर को, पर अभी हम लोगों ने पॉलीथीन इसको हटाई नहीं है। ये आप देख रहे हैं जो डिब्बे में जल, ये हम लोग गए थे सो वहाँ मंदिर गए हुए थे तो वहाँ से हम इस जल को लेकर के आए थे। गंगा जी का ये जल है और इस कम, अपने बेटे के कमरे में आ जाते हैं, इसके कमरे को सही करते हैं। देखिए जो है, इसका कमरा जो है बिखरा हुआ है, इसमें डस्ट पड़ी हुई है तो डस्टिंग हम अब कर लेते हैं, सबको अच्छे से पोंछ लेंगे और जो इसने कंबल ओढ़ा तो इसको फोल्ड करके हम रख देते हैं और साइड में एक छोटी सी टेबल आप देख रहे हैं, इसको पोंछ लेते हैं, इसमें पानी के बॉटल भर के हम रख देते हैं, जिससे वो आराम से पी ले पानी, ऐसे पी, पानी पीने में बहुत आलसी है। और ये उसके हेयर बैंड वगैरह हैं, वो हम रख देते हैं, उसके थोड़े बाल बड़े हैं तो घर में कभी कभी हेयर बैंड लगाता है। ये हमारी साड़ी है, इसको हम फोल्ड कर देते हैं। उस दिन गए थे नीचे पूजा में तो ऐसे ही हमने फेंक दी थी, तब से ऐसे ही पड़ी है। आज हमने कहा चलो इसको भी फोल्ड करके अच्छी तरह से रख देते हैं। और ये टीवी यूनिट है, यहाँ टीवी नहीं लगा हुआ, बेटे के कमरे का है तो इसको भी हम पोंछ लेते हैं। इसमें सामान देखिए उसने अपना रख दिया है, इस सब सामान को भी हटा देते हैं। चश्मा रखा है, फेविकोल रखा हुआ है, ये पानी की देखिए बॉटल भी उसने पी करके यहाँ रख दी, इसको भी हटा देंगे और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पोंछ देते हैं। और देखिए रिमोट रखा हुआ है, ये एक सील्ड देख रहे हैं आप, जब वो सिक्स में था तो उसको मिली थी तो इसको पोंछ करके अच्छे से रख देते हैं। और ये चार्जर वगैरह है, इनको भी हम रख देते हैं। और ये छोटे से आप छोटू से देख रहे होंगे, हमारे बुद्धा भगवान, हम गया गए थे तो हम छोटे से बुद्धा जी लाए थे, उनको भी रख देते हैं। अब ये देखिए हमारी सरोज जो झाड़ू लगा रही <laughs> उनका हमने सी नहीं आने दिया है। अब कपड़े जो हैं मशीन हमने, चलिए मशीन भी इसी समय लगा देते हैं, तो ये कपड़े जो है मशीन लगा रहे, कपड़े उल्टे सीधे सब डाल देते हैं, इनको हम सीधा करके डालते हैं। सरोज चली गई है, फिर हम सारे दरवाजे बंद कर देते हैं, खिड़कियाँ बंद कर देते हैं और रूम फ्रेशनर से हम अपने पूरे पर्दे में, जितने मेरे रूम में पर्दे लगे सारे पर्दे में, कमरे में हल्का हल्का हम छिड़क देते हैं। तो इससे क्या होता है, घर में भीनी भीनी खुशबू आती है, सारे तरफ से दरवाजे खिड़कियाँ हम बंद कर लेते हैं जिससे डस्ट ना आए। ये देखिए मेरा हॉल है, इसमें भी हल्का सा छिड़क देते हैं। और ये मेरे बेटे का कमरा है, उसने अपनी लाइट वाइट लगा रखी है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है उसका कमरा। आप भी बताइएगा कैसा लग रहा है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ज़रूर से ज़रूर। अब हमको भूख लगी है, चलिए हम नाश्ता करते हैं। हम एक गिलास गर्म पानी पीते हैं और हमको, और ये फल है, ये फल हम खाते हैं। फल थोड़े तो नहीं है, फल तो बहुत हैं, पर भूख बहुत ज़ोर से लगी हुई है। सारे फलों को हम खाते हैं क्योंकि आज हमने कोई नाश्ता नहीं बनाया है तो फल ही हम खा लेंगे, क्योंकि इस कोई घर में है नहीं तो अकेले के लिए हमने सोचा क्या नाश्ता बनाए, चलो फल ही खा लेते हैं। और इसके बाद ये मेरा हॉल है। हॉल देखिए आप लोगों को मेरा हॉल कैसा लग रहा है। ये मेरी कुशन कवर है, ये हमने मीशो से मंगवाया था। ये देखिए सात घोड़े का चित्र हमने लगा रखा है अपने हॉल में। ये हमारे पर्दे हैं। हमने बहुत ज़्यादा अति ताम झाम नहीं कर रखा है, बस ऐसे हल्का सा सजा लिया है। हम नहाने जा रहे थे तब तक कि कूड़े वाले भैया आ गए, चलो ये एक बहुत अच्छा काम हुआ। हमने सोचा चलो कूड़ा भी दे देते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा काम हो जाता है अगर वो पहले आ जाते हैं। अब हम नहा चुके हैं, हमने सोचा थोड़ा अपनी शकल सूरत को भी सही कर लेते हैं, बाल सही किया है और क्रीम लगाया, बस अब सिंदूर लगाएँगे। हम बिंदी कम लगाते हैं क्योंकि गिर जाती है। उसके बाद हमने चलो सूर्य भगवान को जल डाल देते हैं। इस प्रकार से कौन अपना इस प्रकार से सूर्य देव को कौन कौन जल डालता है। अब इसके बाद हम जो है तब तक पूजा करने जा रहे थे, तब तक दूध वाले दद्दू आ गए। इससे और खुशी की बात हो गई। हमने चलो पूजा भी शांति से कर लेंगे, तो दूध वाले दद्दू से दूध ले लेते हैं और गैस पे धीमे करके दूध को हम चढ़ा देंगे। और देखिए हम पूजा कर रहे हैं। पूजा करने के बाद अब हम आरती करते हैं भगवान की, दुर्गा माता की। अब आरती करने के बाद हम दिए को सारे घर में जो है दिखाने ले जाते हैं। हमने माला किया, पाठ किया, दिखाने ले गए। देखिए पूरे दी घर में हम दिए को जो है अच्छी तरह से दिखा देते हैं। मेरी ये आदत है कि पूजा करने के बाद हम पूरे घर में ले जाके एक बार अपने दिए को दिखा देते हैं। भगवान हर जगह वास करते हैं इसलिए। और इसके बाद मैंने मशीन से कपड़े निकाल लिए, तो हमने कहा चलिए अब कपड़ों को भी जो है फैला देते हैं। अब ये धूप तेज़ निकली हुई है, गैलरी मेरी है, तो हमने कपड़े भी डाल रहे हैं और कपड़े हमारे दिन में आराम से सूख जाते हैं। यहाँ धूप बहुत अच्छी आती है। और इसी समय मेरे पेड़ों पे भी निगाह पड़ी, तो हमने कहा चल के पानी ले आते हैं, पानी भी डाल देते हैं। तुलसी जी में तो हमने जल डाला था, बाकी सब पेड़ों में हम पानी डाल देते हैं। अब हमको भूख बहुत ज़ोर से लगी, खाना तो हमने कुछ बनाया नहीं है, सूखा नाश्ता रखा है, इसको खा लेते हैं और मेरी दवाई है इसको खा लेते हैं। और दूध देखिए हमारा गैस पे चढ़ा हुआ, बंद कर देते हैं। और ये मेहंदी रखी, इसको हमने भिगोया था, अब इसको अपने बालों में लगा लेते हैं। ये है मेरा आज का रूटीन। आपको कैसा।